नमस्कार शिक्षार्तियों एनाई इसके स्टूडियो में आपका स्वागत है मैं डॉक्टर प्रतिभा शर्मा आज जिस विशय पर आप से चर्चा करने जा रही हूँ वह है सामाजिक विज्ञान हेतु युक्तियां उसमें विशेश रूप से भूमिका अभिनए यानि रोल प्लेइंग एवं परियोजना यानि प्रोजिक मेथट के उपर आपसे बात करूंगे हमें परिप्रेक्ष को समझना होगा कि भूमिका अभिनए क्या है और इसकी क्या इंपॉर्टेंस है भूमिका अभिनए को हम नाट्टी करन भी कहते हैं सामाजिक विज्ञान शिक्षण में यह एक बहुत उप्योगी साधन है इससे ना केवल शिक्षण को सरस सुबोध और प्रभावशाली बनाया जा सकता है बलकि विद्यार्थियों में अनेक व्यक्तिगत और नागरिक गुणों को भी विक्सित किया जा सकता है हम सब जानते हैं कि आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का उद्देश बालक की प्रतीक शमता का प्रयोग करना है एवं उसको अधिकाधिक संसाधन युक्त बनाना है भूमिका अभिनय इस द्रिष्टी से बहुत महत्तुपूर है और बहुत लाबकारी है प्रतीक बालक में हम जानते हैं अनुकरण, क्रियाशीलता और अभिनय की कला या प्रवत्ती जन्म से होती है शिक्षण इस प्रवत्ती का उप्योग कर सकता है वह बालक की शक्तियों को इन शक्तियों को विक्सित करने में भूमिका अभिनय का प्रयोग कर सकता है शिक्षार्तियों, शिक्षा के सभी इस्तरों पर घुमिका अभिन्य या नाटी करण के माध्यम से अपने देश और विदेश की राजनितिक परिसितियों, भौकलिक संसादनों और एतिहासिक तत्यों के प्रति सचेत होते हैं उनमें अनेक प्रकार की स्रिजनात्मक शक्तियों का विकास होता है, नाटक लेखन, वाचन, इत्यादी बहुत प्रकार की स्रिजनात्मक शक्तियां उनके अंदर विक्सित हो सकती हैं, उनको उसका मौका मिल सकता है इसके अलावा जो उनकी स्वभाविक प्रवित्तियां हैं उनका भी विकास हो सकता है भूमिका अभी नए कितने प्रकार का हो सकता है या उच्च प्रात्मे किस तर पर कक्षा में अध्यापक किस प्रकार भूमिका अभी नए का प्रयोग कर सकता है इस विधी को प्रयोग कर सकता है मुख्य तरीके चिनके माध्यम से वो इस विधी को प्रयोग कर सकता है वो है अनौपचारिक अभी ने आपचारिक अभी ने कटपुतली का खेल दिखा सकता है मुख अभी ने या आशु कभी ने अनौप चारिक अभिने उच्छ प्रात्मिक स्तर के बच्चों के लिए बहुत अधिक उप्योगी हैं क्योंकि इस स्तर पर बालक जुग्यासु होते हैं वे जिसका भी अध्यन करते हैं उस चरित्र का रोल करने में उस चरित्र की भूमिका करने में उन्हें बहुत आनंद आता है ये विद्यार्थियों को उस व्यक्ति के चरित्र की पहचान करने के योग्य बनाता है वे उस व्यक्ति के विवहार के बारे में न केवल समझते हैं बलकि जीवन में उसका अनुकरण करने का प्रयास भी करते हैं आपचारिक अभिने थोड़ा इससे आलग होता है इस इस्तर पर विद्यार्थियों के जीवन में सामवेगिक, मनोवेग्यानिक बहुत सारे परिवर्तन होते हैं तो आपचारिक अभिनय या आपचारिक भूमिका अभिनय इस दृष्टी से बहुत उपयोगी है। आपचारिक भूमिका अभिनय के माध्यम से विद्यार्थियों में अनेक मूल्यों का विकास किया जा सकता है। विद्यार्थी भूमिका करते हुए अनेक प्रकार के मूल्यों को परिवर्तित कर सकते हैं वो स्वयम में परिवर्तन महसूस करते हैं समस्यात्मक परिसिती में रोल प्लेइंग द्वारा या भूमिका भिने द्वारा विद्यार्थी ये सीखते हैं कि समय पढ़ने पर अपनी समस्याओं का हल कैसे खुजा जाता है तो इस प्रकार से रोल प्लेइंग हो या सोशियो ड्रामा हो ये अपचारीक अभिने के जो रोप हैं उनका प्रयोग उच्छ प्रात्मी किस तर पर विद्यार्थियों के लिए किया जा सकता है और ये एक उपयोगी विधी हो सकती है कटपुतली का खेल हम सबने बच्पन में देखा हैं हम सब इसके बारे में जानते हैं ये भी भुमिका अभिने का एक रोप है जिसको कक्षा में भी प्रयोग किया जा सकता है इसमें एक फाइदा ये होता है कि इसमें स्टेज का निर्मान करने और वेशभूशा आदी की दृष्टी से बहुत कम खर्चाता है ये कम खर्चीला है और ये जो शर्मीली प्रवत्ती के विद्यार्थी होते हैं उनको भी जो स्टेज पर सामने आने में जिनको संकोच होता है नहीं आना चाहते हैं नहीं बोलना चाहते हैं उनको भी भाग लेने के लिए ये विद्धी प्रेरित करती है तो कटपुतली के खेल के माध्यम से वो मंच के पीचे से अपनी भूमिका को निभा सकते हैं भूमिका अभिने का एक रूप है मूख अभिने मूख अभिने हम सब जानते हैं मिमिक्री सभी वच्चों को इस क्रिया में आनन्द आता है किसी भी परिस्तिती पर विचार विमर्ष और परिवर्तन के लिए ये कच्छा अधार प्रदान करता है कक्षा में इसके माध्यम से यदि शिक्षन किया जाए तो ये बालकों को कल्पना करने या अनुमान लगाने का उनकी तर्क कौशल, चिंतन कौशल को भी विक्सित करने का अवसर देता है ये परिकल्पित खेल है और इसमें संपूर कक्षा के विध्यार्ती सहज रूप से भाग ले सकते हैं तो ये एक बहुत अच्छा माध्यम है भूमिका अभिने का एक विध्यार्थी होती है आशुक अभिने जिसको हम कह सकते हैं एकस्टेमपोर ड्रमाटाइजेशन क्या होता है कि इसमें किसी भी विद्यार्थी को ख़ड़ा कर दिया जाए और उससे उस विशेक पर कुछ अभिने करने के लिए कहा जाए ये बहुत शिक्षे प्रदा सूचनात्मक होता है बालकों की मानसिक रिया को प्रोच साहित करता है इसमें कक्षा कक्ष में स्टेज का निर्मान करने या किसी दृष्षे का निर्मान करने भी की भी कोई आवशकता नहीं होती और इसके अंतरगत विचार शक्ती का विकाज भी किया जा सकता है यह कुछ भूमिका अभिने के प्रकार हैं जिनका प्रयोक्षिक शक उच्छ प्रात्मिक इस्तर पर कर सकता है इसमें यह ध्यान रख्टे वाली बात है कि चरित्रों का चुनाओं बहुत सावधानी पूर्वक किया जाना चाहिए और ऐसे अफसर प्रदान किया जाने चाहिए जिसमें विचार, विमर्ष, विशलेशन और निल्ले लेना समिले थो अभिनए की तैयारी कैसे की चाहिए भूमिका अभिनए विधी का प्रयोग, शिक्षक किस प्रकार करे और किस प्रकार उसकी पूर्व तैयारी करे दोस्तों किसी भी पार्ट के पढ़ाने के तीन स्टेप्स होते हैं उसकी पूर्व तैयारी उसका प्रस्तूति करण और उसका मुल्यांकन तो अभिने को अगर हम एक विधी के रूप में प्रयोग कर रहे हैं तो सबसे पहले अध्यापक को उस प्रसंग का चैन करना चाहिए जो विद्यार्थियों को कक्षा में पढ़ाया जाना है तो वो प्रसंग ऐसा हो जो उचित हो सारगर्भित हो जो विशय से सम्मंधित हो इसके बाद उसको इसके सम्मंध में सभी स्रोतों की सूचना चाहिए अर्थात वो कहां कहां से इससे सम्मंधी सूचना ग्रहन कर सकते हैं उसके प्रसंग की विवेचना करनी चाहिए चाहिए संबाद लिखने के लिए कहने का एक फाइदा यह भी होगा कि छात्रों के लिए ये विशेश लापकारी होगा। छात्र, इसके माध्यम से छात्रों को संबाद लिखने का अभ्यास होगा। इसके पश्षात अध्यापक को पुस्तक के समबादों को बालकों से कक्षा में सुनने चाहिए और उनके द्वारा लिखे समबादों को शुद्ध कराना चाहिए और शुद्ध करा के तयार करवाना चाहिए इसके बाद अध्यापक इन समवादों में प्राप्त तत्यों को बालकों से अपनी पुस्तका में संशेप में लिखवाए मैं फिर से अपनी बात को दोहराना चाहूंगी कि अध्यापक पुस्तक के समवादों को बालकों से कक्षा में सुने और बालकों से लिखे गए संबादों को शुद कराए, उनको त्यार करवाए और उसके बाद इनको अपनी पुस्तिका में लिखने के लिए कही कभी-कभी इन पर अध्यापक द्वारा प्रश्ण किये जाएं इस से छात्र व्यक्तियों की वास्तिविक्ता को समझ पाएंगे या उनके चरित्र को आत्म साथ कर पाएंगे इन क्रियाओं के पश्षाद बालकों से अभिने कराना चाहिए भूमिका अभिने युक्ति का लाब क्या है? पहला बालकों की कल्पना शक्ति का विकास होता है बालक अपनी तरफ से इंप्रोवाइस करना सीखते हैं वो अपनी कल्पना अपनी कल्पना शक्ति अपनी स्रिजनात्मक शक्ति का इस्तेमाल करते हैं भूमिका अभी नए युक्ति बालकों में लोगतांत्रिक व्यवहार प्रणाली का विकास करती है वो समुह में रहना, समुह में कारे करना, अपने अधिकार, दूसरों के अधिकार को समझना सीखते हैं इस्मरण शक्ती का विकास होता है इस विधी के द्वारा सीखी गई विशेवस्तु छात्र कभी नहीं भूलते हैं बच्चों की समरण शक्ती को विक्सित करने की दृष्टी से यह विधी बहुत अच्छी है इसके साथ सथ छात्रों को क्रिया द्वारा सीखने का अवसर तो मिलता ही है और उनमें उचित सूजबूज का भी विकास होता है उनकी रुचियों का विकास होता है वो अपनी रुची का छेत्र चुनते हैं अगर वो मंच सज्जा में रुची रखते हैं तो वो मंच सज्जा अगर वो वेजभूशा सज्जा में रुची रखते हैं तो उस प्रकार तो सब प्रकार के बालकों को अपनी अपनी रुचियों के विकास का अफसर मिलता है इंद्री प्रशिक्षण भी होता है उनकी आँख ना कान इत्यादी जो इंद्री शक्तियां है उनका विकास होता है व्यक्तिगत भिनताओं के अनुसार अनुदेशनात्मक प्रक्रिया में विजनता प्रदान करने में साहेता प्रदान करती है इसका क्या ताथ पर हुआ? इसका ताथ पर ये हुआ कि सीखने की प्रक्रिया में छात्र अपनी अपनी व्यक्तिगत भिनताओं के अनुसार उनके पास variety of activities मिल पाती है छात्रों का मनोरंजन तो होता ही है और ये छोटी कक्षाओं के लिए बहुत प्रभावशाली है लेकिन इसकी भी कुछ सीमाई है वो सीमाई क्या है? प्रतीक विद्यार्थी को अभिने कला का ग्यान नहीं होता विद्यार्थी तो छोड़िये शिक्षकों को अभिनेकला का ग्यान नहीं होता यदि शिक्षक स्वयम अभिनेकला का ग्याता नहीं है तो वे विद्यार्थियों को उचित निर्देशन नहीं दे सकता इस विदी के माध्यम से भली प्रकार नहीं पढ़ा सकता यह विदी कक्षा में अनुसाशन हीनता की संभावना लेकर चलती है यदि सकरात्मक और प्रभाव पूर्ण ढंक से इस विदी का प्रयोग नहीं किया गया तो निश्वित ही कक्षा में अनुसाशन हीनता पैदा होती है आर्थिक कारण एक महत्वपूर्ण सीमा है इसकी क्योंकि यह खर्चीली है यह समय की द्रिष्टी से, श्रमि की द्रिष्टी से, तो खर्चीली ही धन की द्रिष्टी से भी खर्चीली है और हमारे भारती स्कूलों में जहां तक स्थिती है वहाँ पर इस प्रकार के संसाधन उपलब्द नहीं है कि अध्यापक प्रती दिन के पाठों में इस विधी का प्रयोग कर सके वर्ष भर्ग का जब कारिक्रम होता है वार्षिक समारो होता है या शिक्षक दिवस या बाल दिवस इत्यादी के कारिक्रमों में तो शिक्षक इस विधी का उप्योग करते हुए एक या दो नाटकों की तियारी करवा सकता है लेकिन पूरे पार्टिक्रम को पढ़ाना इस विधी के माध्यम से संभाव नहीं है क्योंकि ना तो शिक्षक, ना विद्यार्थी और ना ही विद्याले इतने संसाधन युक्त है संभाद लेखन की समस्या होती है पुस्तक में लिखे गए संभाद उतने उप्युक्त या प्रभावी नहीं है या उनमें संशोधन की आवशक्ता है तो वह कैसे हो यदि अध्यापक खुद संभाद लेखन में निपुण नहीं है तो यह समस्या और अधिक बढ़ जाती है यह विधी समय बहुत अधिक लेती है एक पार्ट को इस विधी से पढ़ाने में कई पीरिट कई दिन लग सकते हैं तो समय की दृष्टी से बहुत खर्चीली है और समय का अभाव रहता है समय सारणी के अनुसार इस विधी को प्रयोग कर पाना संभव नहीं हो पाता और श्रम साधितो है ही विध्यार्थियों के लिए भी और अध्यापक के लिए भी यहाँ पर कुछ प्रकरणों का उल्ले करना चाहूंगी जिनका प्रयोग शिक्षक उच्च प्रात्मिक इस तर पर भूमिका अभी नहीं के लिए कर सकता है जैसे संसद अथ्वा विधान सभा की कायर प्रणाली कोदर्शाना प्रमुक राजनिति घटना क्रमों कोदर्शाना बुद्ध के जीवन चरित्र की कुछ घटनाओं का अभी ने कब उन्होंने ग्रहता किया किस क्या सार्थी और बुद्ध का वारतालाब था इत्यादी सिकंदर और राजापुरू की भेट के द्रश्य को या सिकंदर, चंद्रकुप्त, मौर, रान प्रताप इत्यादी बहुत सारे जो इतिहासिक चरित्र हैं उनके जीवन की घटनाओं को भूमिका अभिनय युक्ति के प्रयोग में कुछ सावधानियों का प्रयोग आवश्यक है ये सावधानिया यदी नहीं ध्यान में रखे गई तो ये विधी अप्रासंगिक प्रभावहीन हो जाएगी पहली सावधानिय अभिनय के लिए ऐसे प्रसंगों का ही चेन किया जाना चाहिए जिनका नाट्टी करण सुविधा पूर्व किया जा सके अध्यापक के द्वारा ऐसे प्रसंग चुनने ही नहीं चाहिए जिनको अभिनय के माध्यम से प्रस्तुत करपाना कठिन हो अभिनय के प्रसंग विद्यार्थियों की मानसिक आवश्यक्ता और उनकी बौधिक योगताओं के अनकूल होने चाहिए प्रसंग के चुनाव में विद्यार्थियों का सक्री सह्योग प्रात्त किया जाना चाहिए उनसे विचार विमर्ष अवश्य किया जाना चाहिए यह अभिनए किया जाना चाहिए या उतना ही अभिनए किया जाना चाहिए जितनी आवश्यक्ता हो और अभिनय के अंत में भुमिका अभिनय के अंत में या नाटी करण के अंत में इस बात का मुल्यांकन अवश्य किया जाना चाहिए कि उदेश्य पूरा हुआ या नहीं जिस उदेश्य से यह नाटी करण किया गया वह पूरा हुआ या नहीं और अभिने को विद्यार्थियों की स्रिजनात्मक शक्ती के विकास की एक महत्त पूर्ट तकनीक के रूप में प्रयोग करना चाहिए ना कि शिक्षक को अपने को नेता के रूप में प्रदर्शित करने की तकनीक के रूप में प्रत्येक विद्यार्थी को शिक्षक उनकी रुची और योग्यताओं के अनुसार ही कामसों पे यह ध्यान रखना चाहिए उसको किसी भी भूमिका का अभिने करने से पूर विद्यार्थियों को उसका अच्छा अभ्यास करा लेना चाहिए और अभिने पाठ के अनकूल होना चाहिए दोस्तों ये तो थी भूमिका अभिने की बात अब हम इस चर्चा के दूसरे बिंदू पर बात करेंगे दूसरा बिंदू है परियोजना या प्रोजेक्ट युक्ती प्रोजेक्ट युक्ति या परियोजना युक्ति प्रारंब कहां से हुई सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि परियोजना शब्द कहां आया या परियोजना शब्द कहां से आया सबसे पहले इसका प्रयोग बीस्वी सदी में किया गया था और जहां तक परियोजना पद्धिती की बात है तो इसको जन्म देने का श्रे अमेरिका के शिक्षा शास्त्री डब्ल्यू एच किल्पैट्रिक को है किल्पैट्रिक डीवी के शिश्य थे जो कि अमेरिका के बहुत मानिग हुए शिक्षावित थे किल्पैट्रिक डीवी की विजन को ध्यान में रखते हुए बालकों को उनकी रुचियों, रुजहानों, शमताओं और योग्यताओं के अनुसार क्रियाशील होकर व्यावहरी ज्यान प्रदान करने पर बल दिया जिसका परिणाम परियोजना पद्धिती या प्रोजेक्ट मे इसमें छात्र प्रैक्टिकली काम करते हैं कई विद्ध्वानों ने परियोजना को परिभाशित करा है जैसे किल्पैट्रिक ने कहा है कि परियोजना वो सहृदय उद्देश पूर्ण कार है जो सामाजिक वातावरण में पूर्ण सनलगनता से किया जाता है कई शब्द पारिभाशिक हैं इसमें परियोजना साहिदय उदेश शिपूलकार है अर्था जो हार्ट से किया जाए परपस फुली हो और बाई हार्ट किया जाए और सामाजिक वातावरण में किया जाए मतलब सोशल आसपेक्ट होता है जिसका ऐसा उदेश शिपूलकार जिसका कोई ना कोई सोशल आसपेक्ट होता है उपयोगिता होती है तो किलपैट्रिक ने इसको इस प्रकार परिभाशित किया परियोजना युक्ती की विशेष्टा है कि वास्तो में ये निरिक्षित अधिगम विधी का ही एक रूप है इसमें विद्यार्थी अपनी इक्षा से स्वभाविक और रचनात्मक कारे करते हैं बिना किसी कठनाई के उत्तम सामाजिक जीवन व्यतीत करना वो सीख सकें इस हेतू इसमें प्रतेक कारिका कोई न कोई उद्देश आवश्य होता है जिसे पूरा करने के लिए पहले योजना बनाई जाती है इसमें केवल लर्निंग बाई डूइंग पर ही बल नहीं दिया जाता बलकि लर्निंग बाई लिविंग टुगेदर साथ रहते हुए सीखने पर बल दिया जाता है चात्र इस विधी में समस्य विधी के समान शिक्षक के मारदर्शन में ज्यानारजन करने का प्रयास करते हैं इसके लिए छात्र पुस्तकालय वाचनालय प्रयोक शाला आदी का समचित उपयोग करते हैं शिक्षक की देख रेक में दिये गए कारिको पूरा करने का प्रयास करते हैं इसमें सभी विध्यार्थी अपनी अपनी शमता और योग्यताओं के अनुसार कारिको स्वभाविक परिसीत्यों में पूरा करते हैं और अन्त में किये गए कारिकी समाज के लिए क्या उपयोगिता रही इसका मुल्यांकन भी करते हैं बहुत सारे द्रविश्यवे साधनों का प्रयोग किया जाता है शिक्षक निर्देशन देते हैं योजना के बारे में आवश्यक साधनों के बारे में लेकिन सारा कारे विद्यार्थियों को स्वय्व करना होता है इस प्रकार प्रारम से ही विद्यार्थी आत्म निर्भर बनने का प्रयास करते हैं परियोजना कई प्रकार की हो सकती है, जैसे व्यक्तिगत या सामुहिक परियोजना, सरल या बहुमुकी परियोजना, किलपैट्रिक महुदे ने भी इसको वर्गी कृत किया है और उन्होंने परियोजना के चार प्रकार बताएं, रचनात्मक परियोजना, कलात्मक परियोजना, समस्यात्मक परियोजना और अभ्यासात्मक परियोजना, व्यक्तिगत परियोजना वो परियोजना होती है जिसको प्रतेक विद्यार्थी अपने अपने ढग से अलग-अलग पूरा करता है, इसको पूरा करने में उसके अंदर सामाजिक गुण विक्सित नहीं होते क्योंकि ये व्यक्तिकत रूप से कार किया जाता है इसमें सारा कार विद्यार्थी को अकेले करना होता है जबकि सामाजिक परियोजना को कक्षा के सभी विद्यार्थी सामूहिक रूप से पूरा करते हैं ऐसी परियोजना विद्यार्थियों में नागरिक्ता एवं सामाजिक्ता की भावना का विकास करती है दूसरा वर्गी करन विद्धियार्थियों, मैंने बताया सरल एवं बहु मुखी परियोजना सरल परियोजना में विद्धियार्थियों को केवल एक ही कारे पूरा करने के लिए दिया जाता है विद्यार्थी सम्हों में कारे करते हैं लेकिन ये परियोजना बहुत सरल होती है जैसे नाटक या एकांकी की रचना करना या कविताओं का संकलन करना इसके द्वारा उन्हें केवल एक ही विशय का ग्यान प्राक्त होता है बहुमुखी परियोजना में विद्यारतियों को एक से अधिक कारे करने परते हैं जैसे मकान का मॉडल बनाना, पार्सल भेजना इनको पूरा करते हुए विद्यारतियों को वहुत सारे विश्यों का ज्ञान एक साथ हो जाता है जैसे भाषा, गणेत, इतिहास, भुगोल आधी बहुत सारे विश्यों का ग्यान वो एक सार प्रात कर पाते हैं बहुमू की परियोजना में किलपैट्रिक महोदे ने जो वर्गी करण दिया है उसमें रचनात्मक, कलात्मक, समस्यात्मक और अभ्यासात्मक परियोजना में उन्होंने वर्गी कृत किया इसको रचनात्मक परियोजना किसी विचार या धारणा को एक मूर्त या रचनात्मक रूप देने के लिए चैनित कारियोजना है मतलब कुछ construct करना, constructive है यह जैसे सामाजिक विज्ञान, विशय की बात करें तो भारत के धरातलिय स्वरूप को किसी प्रती रूप द्वारा प्रदर्शित करना यानि मॉडल द्वारा प्रदर्शित करना, मॉडल बनाना कलात्म परियोजना में किसी भावना या सौंदर अनुभूती पर कारी को प्रस्तुत किया जाता है जैसे किसी परवती प्रदेश के द्रिश्य को प्रती रूप द्वारा प्रदर्शित करना जिस देख के जो बहुत सुंदर लगता है, अच्छा लगता है समस्यात्मक परियोजना में किसी समस्या के समधान के लिए योजना का निर्मान किया जाता है जैसे ये जानने का प्रयास करना कि एहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्व के इस्थानी करण के मौलिक कारक क्या है और समस्यात्मक परियोजना में किसी समस्या के समधान के लिए योजना का निर्मान किया जाता है और उसको पूरा किया जाता है उधारण के लिए जैसे ये जानने का प्रयास करना कि एहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्व के स्थानी करण के मौलिक कारण क्या है और उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के बाद ये ग्याद करना कि भारत के और किस छेत्र में हम इस प्रकार की अनकूल भागौलिक परिसितियां उपलब्ध करा सकते हैं तो ये भी एक प्रोजेक्ट है परियोजना है अभ्यासत्मक परियोजना किसी कौशल या कारिदक्षता को प्राप्त करने से संबंदित योजना है इसका संबन किसी प्रकार के कौशल से है जैसे लेखाचित्र त्यार करना जैसे सांखी किये विशलेशन करना इत्यादी परियोजना के कुछ आधार्वु सिध्धान्त होते हैं ये उसकी आवशक शर्ते कह सकते हैं या इनको सिध्धान्त कहना अधिकुप्युक्त होगा जैसे सोदेश्यता का सिध्धान पर्योजना सोदेश पूर्ण होती है कोई ना कोई उदेश इसके साथ हर पर्योजना के साथ होता है स्वतंतरता का सिद्धान ताथ पर प्रतीक बालक को इसमें अपने इस तरपर व्यक्तिका स्वतंतरता होती है कि वे किस प्रकार परियोजना को पूरा करने में मदद करेगा बालत अनेक प्रकार की विबिनताओं वाले होते हैं कुछ अधिक कुछ कम काम कर सकते हैं तो फोर्स नहीं किया जाता किसी को भी किसी कारे के लिए फोर्स नहीं किया जाता ना शिक्षक की तरफ से ना समू की तरफ से शिक्षारतियों परियोजना के अधार्वू सिध्धानतों में तीसरा सिध्धान थे क्रियाशीलता का सिध्धान बालक क्रियाशील होकर इसमें भाग लेते हैं प्रोजेक्ट बालक को क्रियाशील बनाता है और वो विविन प्रकार की क्रियाओं में भाग लेते हैं और सक्री रूप से भाग लेते हैं और इस प्रकार से वो करके सीखते हैं चौथा सिद्धान थे वास्तविकता का सिद्धान यनी परियोजना वास्तविक जीवन से सम्मंदित होती है ये वास्तविक ताका सिद्दान व्यक्तिगत या सामाजिक दोनों ही दृष्टिकोंड से सम्मंदित होता है चौथा सिद्दान ते वास्तविक ताका सिद्दान परियोजना वास्तविक जीवन से सम्मंदित होती है वास्तविक सामाजिक जीवन से सम्मंदित होती है निरर्ठक है। अगला सिद्धान से उपयोगिता का सिद्धान। अर्थात प्रतिक परयोजना उपयोगी भी होनी चाहिए। समाज की द्रिष्टी से उसकी उपयोगिता सुनिशित की जाती है, तभी उस पर काले किया जाता है। और अन्तिम सिध्धान सामाजिक विकास का सिध्धान इसमें प्रतिक बालक को अपने सामाजिक विकास का अवसर मिलता है सामाजिक दक्षताओं का अवसर मिलता है किस प्रकार से वारतालाग किया जाता है किस प्रकार से सम्मुह में कारी किया जाता है कौन नेत्रतु करता है किस प्रकार नागरिक गुणों का प्रयोग किया जाता है ये वहाँ सारी चीजें हैं जो बालक एक परियोजना के अंतरगत कारी करते हुए सीखता है इसके कुछ पद हैं, आवश्यक पद हैं सबसे पहला पद है परिस्थिती का निर्मार करना अध्यापप परियोजना पर कारे करने से पूर्व या कारे कराने से पूर्व परियोजना को निश्चित करने से पूर्व कक्षा में एक परिस्थिती का निर्मार करता है उसको भूमिका बनानी होती है उस भूमिका के आधार पर वो छात्रों को परियोजना पर कार्य करने के लिए तयार करता है वो समस्या के रूप में हो या किसी चुनाथी के रूप में हो किसी प्रिश्ण के रूप में हो वो उनकी समक्ष उसको प्रस्थुत करके परिस्थिती बनाता है एक वातावरण बनाता है और इस रकार आगे बढ़ता है जब परिसिती का निर्मान हो जाता है तब बारी आती है परियोजना का चैन करने की किस परियोजना को चुना जाएं? यह बहुत ध्यान देने की बात है कि परियोजना के चैन में सभी वालकों की भुमिका होनी चाहिए और अध्यापक उसमें एक निर्देशक के रुप में होना चाहिए परियोजना का जब चयन किया जाता है तो उसमें ये ध्यान रखा जाता है कि उसमें सामुहिक सहमती हो अर्थात सभी वालक उस परियोजना पर कारे करने के लिए तयार हो जब परियोजना का चयन हो जाता है परियोजना निश्यत हो जाती है तब फिर उसको पूरा करने का एक कारिक्रम बनाया जाता है एक फ्रेमिंग की जाती है प्लानिंग की जाती है इस कारिक्रम में बहुत सारी क्रियाई और कौन किस कारिक को करेगा इत्यादी बहुत सारी चीजें सम्मिलित होती है फिर इस कारिक्रम को क्रियानवित किया जाता है और ये कारिक्रम जब क्रियानवित हो जाता है परियोजना, पर्क, बच्चे अपने-अपने हिस्से का कारिक कर लेते हैं तब फिर जहें कारिका लेखा किया जाता है कि सव nou किया जिसको वो कार्य दिया गया था उसका कितना प्रतिशत कार्य हुआ क्कुन सी कमिसां रह गई जिनको दूर करना है और उसके बाद कितना और अभी काम बागी है किस तरीके से आगे बढ़ना है इत्यादी और इसके साथ यह भी देखना कि क्या परियोजना के उद्देश की पूर्ती हो गई विद्यार्तियों इस प्रकार से हमने देखा की परियोजना पद्दिती अपने आप में अच्छा भी की और लेकिन इसके सासत इसमें कुछ कमिया भी है जिनका ध्यान अध्यापक को रखना होगा जैसे कि अध्याप समय और धन की द्रिष्टी से खर्चीली तो है संदर पुस्तकों की कटनाई भी हो सकती है और उच्षित परियोजना का चुनाव करना बहुत अनुसाशन हिंटा की भी समस्य ओजाती है लेकिन यह शिकषक चाहे तो वे इन सब कटनाईयों को दोशों को दूर कर के पर योजना विधी का सही तरीके से उपयोग अपनी कक्षा को कर सकता है अच्छा निर्देशन दे सकता है अच्छा पार्च देसकता है इन कटनाईयो को दूर कर ले यदि शिक्षक तो यह विदी बहुत अधिक प्रभाव पूर्ण हो सकती है यह मनोवेग्यानिक हैं हम सब जानते हैं और इस प्रकार से अनुसाशन हींतार या यह सब जो कमिया है इसको दूर भी किया जा सकता है यदि शिक्षक इस पर थोड़ा सा ध्यान लेते हुए इस पर कारी करें आप सभी का बहुत अधिक धन्यवाद आपने बहुत अधिक धैरे पूर्वक सुना आशा है कि यह वक्तव्य आपके पार्टिक्रम की दृष्टी से उप्योगी सिद्धों होगा इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूं धन्यवाद नमस्का है